हमारे यूटीब चैनल समाईला टेटोरियल में आपका स्वागत है मैं बरिजाज कंपिटर फगरटी आज हम सिब्जेक कंपिटर साइंस कलास 6 चैप्टर 8 आउट्पूट डिवाइसिस में इस चैप्टर के मल्टिपल ज्वाइस कोस्चन्स और फिल इन दा ब्लैंक्स पढ़ आउट्पूट डिवाइसिस हैं तो सबसे पहले बात करते हैं मल्टिपल च्वाइस कोस्चन्स तो पहला कोस्चन है मॉनिटर इस सौफ्ट एडश हाड्पूपी आउट्पूट डिवाइस इसकी ऑप्शन है प्रिंटर प्लोटर बोथ ऑफ दीज जा नन ऑफ दीज इसका स आउट्पूट डिवाइसिस वो होती है जो हमें आउट्पूट स्क्रीन पे देती हैं जैसे कि मॉनिटर और हाड्पूपी डिवाइस हैं इनकी आउट्पूट पर्मानेंट होती है जैसे प्रिंटर एक पेज परिंट करके देता है और प्लोटर जो है बहुत बड़े चार सुनना चाहते हो music सुनना चाहते हो तो उसके लिए कौन सी डवाइस उज़ होती है इसके options ए printer speaker microphone जा mouse तो इसका सही answer है speaker की speaker की मदद से हम computer से sound music और आवाज सुन सकते हैं नमबर त्री dash prints output on paper की कागज पे output कौन print करता है इसकी options है printer keyboard mouse जा speaker तो इसका सही answer है printer की printer prints output on paper नमबर चार टैश printer prints by joining dots की dots के pattern में कौन सा printer print करता है इसकी options है dot matrix inkjet laser जा नन अफ दीज तो इसका सही answer है dot matrix dot matrix printer dots के printer में printing करता है नमबर पांच monitors are of dash types की monitor कितने तरह के होते हैं इसकी options है two three four जा फाइव इसका से answer है two monitor दो तरह की होते हैं एक होता CRT एक होता है flat panel CRT के मतलब cathode radio यह बड़े-बड़े monitor होते हैं यह पहले यूज होते हैं आज कर इंका यूज नहीं होता तो आज कर कौन से यूज होते हैं flat panel flat panel में LCD भी आ जाती है और LED भी आ जाती है नमबर six headphones are also card dash headphones को और क्या बोलते हैं इसके options है iPhone earphone both of these and none of these तो इसका सही आंसर है earphone कि जो headphones है इनको earphone भी बोलते हैं आगे है fill in the blanks तो पहला है dash devices are used to get information from computer यह computer से information प्रापत करने के लिए कौन सी devices use होती है इसका आंसर है output कि output devices are used to get information from computer यह output devices की definition भी है notice how? Number two dash is soft copy output device की soft copy output device कौन सी होती है इसका answer monitor कि monitor soft copyowa logo device है जो हमें result screen पर दिखाती है नमबर three dash is hard copy output device की hard copy output device कौन सी होती है इसका answer है printer जा plotter भी आप देख सकते हो चुछ को printer go plotter जो अनो hard copy output device है यह output को काज़ते हैँ और इनकी output पर्मानेंट होती है नमबर चार डैश प्रिंटर प्रिंट्स बाइ जोइनिंग डोट्स की डोट्स के पैटरन में कौन सा प्रिंटर प्रिंट करता है इसका आंसर है डोट मेट्रिक्स जिसको दी एमपी प्रिंटर भी बोलते हैं कभी आप रहेलिफ स्टेशन पर जाओ जो ट as compared to dot matrix और ink check printer तो आज के लिए इतना ही अगली बार फिर किसी ने topic के साथ मिलेंगे अगर आपकी कोई query है तो आप comment section में पूश सकते हैं जा अपने computer अधियाफ़क की मदद ले सकते हैं